अरपन कर रहा हूँ आ गया है चुनाव अब वादों का पिटारा खुला हुआ है आ गया है चुनाव अब वादों का पिटारा खुला हुआ है रंगे है जिनके हाथ अभी भी वह हाथ भी अब धुला हुआ है जीत मिलेगी या हारेगा प्रत्यासी गदगद और फुला हुआ है वादा और आस्वासन है इतना कि जनता भी खुसी से जुला हुआ है आ गया है चुनावब वादों का पिटारा खुला हुआ है नमस्कार मित्रो मैं मुकेश प्रजापती आप सभी के साथ में चंद पंक्तियों के साथ में जूड रहा हूँ अब मौसम चुनाव का है और जनता से आगरह करूँगा कि अपना बहुमुल्य ओट जिसे भी दें जो भी प्रत्यासी उनके छेतर में अच्छे विकास कार्य कर रहे हैं या जिन से उनकी अपेक्छाए हैं और जिन में ब्रश्टाचार नहीं हैं अच्छे प्रत्यासी हैं ऐसे लोगों का चुनाव करें और सदन में भेजें ताकि ओ आपके आसपास के विकास के साथ में अच्छे रोजगार का स्रिजन कर सकें और आने वाले जनरेशन के लिए अच्छा कारे कर सकें उसके लिए मैं चंद पंक्तियां आप सभी के साथ में साज़ा कर रहा हूं क्योंकि चुनाव में बहुत सारे लोग अलग अलग तरीके से आसवासन देंगे और धरातल पर बाद में आपको दिखाई नहीं देंगे तो ऐसे लोगों से थोड़ा सा और हम राजा हैं और हमें सरकार चुनने का पूरा अधिकार है एक अच्छी सरकार चुनने के लिए हमें मद्दान करना चाहिए और एक अच्छे रज्य का निर्मान में हमें अपना अहम योगदान भी देना चाहिए अभी पांच राज्यों में चुनाव है तो अभी उसी क और एखांकित करने के लिए मैं कुछ पंक्तियां अरपन कर रहा हूँ आ गया है चुनाओ अब वादों का पिटारा खुला हुआ है रंगे है जिनके हाथ अभी भी वह हाथ भी अब धुला हुआ है आ गया है चुनाओ अब वादों का पिटारा खुला हुआ है जीत मिलेगी या हारेगा प्रत्यासी गदगद और फुला हुआ है वादा और आस्वासन है इतना कि जनता भी खुसी से जुला हुआ है आ गया है चुनाव वादों का पिटारा खुला हुआ है अंतिम पंक्तियां जिसकी जरूरत नहीं है लोगों में ऐसी चीजे भी अनर्गल चीजे भी लोगों में बाट दी जाती हैं जिसका मैं यहाँ पर नाम नहीं लोगा जिसकी जरूरत नहीं है लोगों में प्रत्यासी देने पर तुछ